माता स्री नीशा यहां बैठी हुई है कर रहें सॉपिंग इस फाइनली बहुत मसकत के बाद नीशा का लहंगा मिल गया तो गाइज यहां पर सभी रिस्तोदारों के लिए हम लोग ले रहे हैं सारी वेगरा अब सभी करते हैं आज के अपने प्यार से व्लॉग में तो गाइस देख सकते हैं पीछे के नाजारा है कि यह फटाफट हो रही है तयार और सुबह के बज़र है है सारा इक ग्यारा होने वाला है हमारा पंदर नेट घरी फास्ट अभी ग्यारा बश्कर पंदर बेट हो रहा ह थह सब्सक्राइब बस पापा का हुआ था और इदर हम लोगने भी आतमाराम को रखा है आतमाराम हम आरे इदर है और इदर हम प्रित शुक्त लोग फिर से जा रहे है पटना और आज निशा अपने दिए देखते है क्या साई लेगी या लहेंगा लेगी जो भी ड्रस लेन ट्रमर करना है तो भी देखते हैं क्या-क्या लेना है दूले राजाकी तो स्वापिंग हो चुकित और अभी तीतली का लेना है मुझे ड्रेस रेना है और निश्ड़ा को लिएना है माँ को लेना है और भी बहुत सारा कुछ काम वेगर है तो हम लोग पूरे परिवार के साथ फिर से एक बार जा रहे हैं पटना तो आइनू वेरिवेल आप लोग को बहुत मज़ा आने वाला है बहुत ज्यादा मज़ा आएगा ब्लॉग में क्या जी बाकी एक दम मस जमा जम त्यार हो रहे हैं आज क्या पहनना है तुमको साड़ी लेना है यह लहेंगा पता है सारी और लहेंगा से तुम फिर लहेंगा क्यों जाके देखती है उस दिन भी आदा गंटा समय बरबाद की यहां पर मतलब अब हम लोग पटना इसलिए जाते हैं क्योंकि हमारे घर के बह बहुत अच्छी है तो एक घंट अलगता में पटना पहुंच जाते हैं और महां का मार्केट भी अच्छा है तो इसलिए हम लोग वहीं जाते हैं वहींचे सौपिंग करते हैं तो फिर से जा रहे और अभी हमें तीन चार पर जाना पर बने रहे हैं तो अभी यह तैयार हो जाए और अब पुरन दिक लेंगे ममी पापा सब पो एंप अब दर रेडि हो रहे है इंद ने के लिए अच्छली आप लोगो दिखाता हूं का रहा चुती वह बैठ चुके तुप्रियों को तुप्राइब नियुक्ति लगा दो शांत आएगा दूद्ध निशांत आए तुमारे छोटा लगा गड़ा पीडिया है चलिए देपिक तुराइब तुराइब देखिति दम वास बैस चीटली अंदर तीटलू तीटलू ताके बाई आज हमारे हैं शांत म कि उस दिन बहुत ज्यादा लेट हो गई थी लेकिन आज ठीक है आज हम लोग सही से बैप है करा किस भाई है तो अभी फिर से निकलेंगे जैसे कि आप लोग को बताया करहां तो आप लोग बरे रहे और सफर धोरा खुबसूरत होता है तो अनन्द लेरते हम भी और आप ल हो गाईज अल्मोस्ट बहुत चुके हैं लोग एक गंटे सफर करने के बार पटना पूल पर यह देखिए यह दोनों मा बिटी कैसे सोई हुए एक दम मस्ट इधर मांता हो पाटे हुए और एक ने कॉमेंट कहते हैं कि भई ही मांसु बजे को ऐसे लिगे जा रहे हैं आप पूस्दिन के व्लॉग में तो आराम से पीचर कमफर्टिबल बैट जाते हैं जगा काफी रदा इसलिए इस गारी को भी लेके जाते हैं कि घर में चोटी गारी है तो उसमें 5-6 लोग अटने पाएंगे तो गाइस कुलकाता से आने के बाद सच बता है तो हम लोगों को चै लिए है देखते हैं जैसा होगा आपको बताएंगे बट यह वाला लोकेशन मेरा फेवरेट लोकेशन है जब भी हम लोग छप्रा से अगर पटना में करते हैं ना जेपी से तुसे तो यह जो लगता है ना गाइस यह व्यू मुझे मतलब लगता है कि भाई कहीं बाहर हो इ लीचे गंगा नदी है तो मुझे बहुत खुब्सूरत लगता है और मैं हमेशा अपने ब्लॉग में भी लोगों को दिखाता हूं कि इस गंगा के उस पर हमारा छपड़ा पड़ता है और इधर पटना पड़ता है तो फाइनली अभी हम लोग पटना सिटी और पहुंच च चुके हैं बहुत बाहर से आपको दर्शन करा देरों ज्यादा दर नहीं पांच मिना ठीक है चलिए अब आपनों जहीं चलते हैं गुर्द्वारा के अंदर में तो कि अभी हम लोग गुर्द्वारा के अंदर और यहां टेकेंगे मत्था इतनी पहली बार आई है ना तो ग और अब यहां पे एक टित्ली हो गई है खुस क्योंकि तित्ली को पहली बार लेकर रहा है गुर्द्वारा कि आशाफा पाना दीजे हम बागो को लिए हुए आप पाना दीजे हमको तो इदर साफा रखा हुआ है बहुत सारा क्योंकि खाली सर पैसे नहीं जाते अंदर कि ट्ली को भी बांदीजेगा यह पापा को भी बांदीजे अ इसको छोड़ दीजे इसको फाइनली हम लोग आ गये तिटली तिक दोंदे को कैसे खूस होगे देखें कि इसे नहीं जाते हैं क्योंकि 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 जाते हैं चलो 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 लोग तो पटना सेथी से निकल के भी बहुत चुके हैं हम लोग खेतान मार्केट और यहां पर दिना था कपर वेगर हम लोग को और वहां पर खोव इंजॉआ है कि हम लोग रहे हैं हम लोग लेखे हैं ले लगे निश्या का लहेंगा लेंगे और देखे क्या जोता होई है इंदर माताश्री निशा यहां बैठी हुई है कर रहेा लिए कुछ तो गाइस अब हैक कर देख सारी सारी है मतलब पसंद कर ली था उसको सौट आउट करना था क्योंकि लगबग हमें 25 सारिया चाहिए थी क्योंकि घर में रिलेटिवस जो भी होंगे सब ही आएंगे तो सब को देने के लिए तो एक बर फाइनल चेक आउट कर रहे थे हम लोग कि कितना है और कौन सा अच्छा है क्या नहीं है बाकि उसे में डिसकुसन चल रहा था खुब मस्ती मजाग भी चल रहा था और ये पटना में मेरे एक फ्रेंड की दुकान है जो बहुत ही अच्छी है और जैनमीन रेट में कपड़ा मिल लाता है इसलिए हम लोग यहां पर आया हुए सौपिंग करने के लिए बाकि अभी नीशा का लहंगा वागारा भी लेंगे और दुलहन का भी सारा कुछ लेंगे तो चलिए आपको दिखाते हैं आप लोग बने रहेगे खुब सारा प्यार सपोट करते रहेगा और अब सारी तो दिखाते लेकिन अभी क्या कि गाइस इतनी ज़्यादा गर्मी लग रही है सच बताओ तो लेट भी काफे ज़्यादा हो चुका है तो इसलिए ज़्यादा ब्लॉक सूट करने का इच्छा भी नहीं हो रहा है बट चली जितना हो सखेके आपको दिखाएंगे घर पे जाके तो गाइस फाइनली काउंटिंग करने के बाद मा कह रहे है कि दो-तीन सारिया भी और भी लेनी होगी क्योंकि और भी हो सकता एक्स्ट्रा सारी अगर गेस्ट आ जाए तो फिर क्या करोगे तो उसलिए अभी हम लोग और दो-तीन सारिया देख रहे है और उसके बाद देखेंगे नीशा का लहंगा क्योंकि नीशा उदर बैठी हुई क्योंकि वहाँ से थोड़ा फैन लगा हुआ तितली थोड़ा अगर हम लोग बाच्चित करें तो उठी भी जाए कि कोई तितली सो गई है तो इसलिए थोड़ा नीशा साइड में होके बैठी हुई और मैं पापा ममी इधर देख रहे है बट नीशा को भी दिखाई दे रहा हुआ से तो वह भी साड़ी पसंद कर रही है देख रहे कि कौन सा क्या है बटी सारों में बतारी क्योंकि तितली सोई हुई है तो गाइस फाइनली नीशा के चेरे पर स्माइल आ गई क्योंकि अब यह लहंगा हम लोग नीशा के लिए और बहुत ही प्यारा लग रहा है यह लहेंगा ठोड़ा साप ड्राइट से मिलता जुलता है तो अभी देखते हैं नीशा का क्या डिसीजन हो रहा है और पापा हम लोग सभी बैठे हुए यहां पर इस फाइनली बहुत मसक्कत के बाद नीशा का लहंगा मिल गया मींद आने लगी इस जमाई आ रही है और साम के साथ बच्चु के साड़ा साथ बाटा में कुछ चपल वेगरा लेना है घर पे पहनने के लिए भी और पाटी वेर तो मुझा लगता है कि यहां पे नहीं मिले पाटी वेर ले लिया और बहुत जगों तो मैं कैमरा निकालना ही बूल गया बागू को पक्रों तो यह करो वो करें वेरी वेल इतना सारा काम वेगर रहता है तो अभी हम लोग आ चुके हैं यहां पर देखते हैं क्या है आप लोग बढ़े राएंगे व्लोंग में तो गै शुक्ति टितली को खाना है तितली चिला रहें पकर थितली को पकरी यह अज़र पापा लोग भी है और टाइम ने ही इसने हम लोग लेकि निकल जाएंगे खाएंगे नहीं यहां पर अब बढ़र है इसको पैक करवा के चलना जाना है अब देख नहीं है तो पूर्ट पर पास्टाइम नहीं है क्योंकि पंदर बिस मिट तक ही अभी जहां पर में जाना उचीज खुला रहेगा तो आपको पताएंगे कहां जा रहे हैं केमारा ओडर रेडियो रहे हैं मां खाव यह ओला खाव खूब सारा शॉपिंग करके घर आचुके हैं और क्या बताई इतने मस्त मस्त कपरे थे ना देखके मन करना तो सारे ले लिए बट फाइनली एक मैंने लहेंगा ले लिया है जो कि मैं पहनूंगे एंगेजमेंट वाली अरे खुबसूरा तो सारी भी अच्छा लगा तो मैंने ले लिए मैं धंग सो देखी भी नहीं हूँ इसे और अभी वह दिये भी नहीं है क्योंकि बोली को पॉलिश वगरा करा कि अच्छी से सब देंगे वरना आप लोगों को दिखाती अपना लहेंगा और सारी जो भी मैंने लिया कल आ जाएगा कल में पटना भी जाएंगे और कहा जाने वाले जरह बता दो फिर जाएंगे वह लहेंगा भी देने जाएंगे क्योंकि ब्राइड के लिए जो मेरी देवरानी है उनके लिए भी लहेंगा लिया है तो वह भी देने जाना होगा उनके घर पे और ममी जी भी जाएंगे हम भी जाए अभी कनफर्म है नहीं है 50-50 है देखते हैं मन तो है जाने का बट अभी देखते हैं क्योंकि इतना ज्यादा थक गये थना ट्रेवल ट्रेवल हो गया है अतितली का तब एक बीस ही नहीं हो तो सोच रहा है कि देखते हैं जैसा होगा वैसे आप लोगों को पता चली जाएगा व्लॉग में एक बार वैसे मैं मिली हूँ और आप लोग अगर बोलिएगा तो मैं वो वीडियो भी शेयर करूंगे उसे मैं चुड़ी चुपके चुपके थोड़ा सा वीडियो मैंने शूट किया था जब पहली बार मिलने गया था यह नहीं गया हुए थे देखने के लिए अब लोग कमेंट कीजेगा तो मैं आप लोग के लिए जरूर वो वीडियो पोस्ट करूंगी कि आखिर मेरी डेवरानी कौन है इतना वाज आता है बाकी कल तो मुझे लगता है कि रिवील होई जाएगा फेस कल तो हम लोग जाएगे तो आप लोग देखेंगे अच्छा कल स्टमड़न आप दिल थ강 के बैटियाए और इतनी प्यारी इतनी अच्छी कि नजर ना लगें तो उसी उसका लहंगा भी बहुत खुप सूरत हा उसका भी साला जुल्री बगायरा भी जुलिरी लेना च्ईूरी उटिल हो गया और यशी तो मेरा तो होई गया तो एस यही प के लिए दूच रहे थे कि चलते हैं देवरानी से मिलते हैं थोड़ा बहुत मेरा भी मन कर रहा था बट बट भी कुछ फाइनल वगएर वगएर वाइस तो नहीं है तो नहीं है और बाकी यह लोग कल जाएंगे मिठाई वगएरा भी लेके आएंगे मतलब गवाऊ सारा काम है समझ मेने कौन सबढ़े करो कौन सब जब जरूरी काम है तो ऐसा हुग है महाल घर का रंग पेंट भी हो रहा है मतलब आज लगभग मतलब सारा जो काम है बस अब कल है कि सब कुछ अच्छे से पैक वगेरा करके पूरा रेड़ी कर देना है ताकि हम लोगों को पर्सों जिस दिन एजरेजमेंट है उस दिन कोई काम ना रहे और कल तो महंदी भी लगाना है हातों में तो वह एक समझ सकते है कि उसके लिए भी दो घंटा चाहिए और बच्चा है तो उसके सुला के फिरी में लगा लूगी आप देखती हो जाएंगे लेकिन मैं भी जाओंगा पहली बार क्यूंकि से पहले नीशा मा ही गया है और पापा और मेरा भाई गयते नर्की देखने के लिए सब जाएंगे झाल झाल पाई वी वाल